आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल है कि एक समरूप ठोस गोले का द्रव्यमान कैपिटल एम तथा त्रिज्या स्मॉल आर है। चित्र में दिया गया आपको, ठीक है। वी ज़ीरो बटा टू आर कोणीय वेग से अपने एक व्यास के परितः घुमाया जाता है तथा वी ज़ीरो रेखीय वेग से एक क्षैतिज तल पर चला जा, दिया जाता है, ठीक है। चित्र में तल द्वारा लगाए गए घर्षण बल के कारण गोले का रेखीय वेग तथा इसके कोणीय वेग बदलते हैं और अंत में वह शुद्ध लोटनी गति करने लगता है। इस अवस्था में गोले का रेखीय वेग निकालें, सतहों के विरूपण को अनदेखा करें, ठीक। ये आपको चित्र दिया गया है, गोला है, ये सतह पर लोटनी गति करता है और ओमेगा हमें दिया हुआ है वी ज़ीरो बटे टू आर और ये बाद में रेखीय गति वी ज़ीरो कर रहा है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे इसमें, प्रारंभ में हमारी कोणीय वेग कितना है आपको दिया है, प्रारंभ में कोणीय वेग, ठीक है, यानी कि हमारा ओमेगा ज़ीरो अगर इसे लिखें तो ओमेगा ज़ीरो हमें दिया है वी ज़ीरो बटे टू आर है, ठीक है। यही से हम लिख सकते हैं कि वी ज़ीरो यहाँ से लिख सकते हैं, ये बराबर कितना हमारा है, ये है ओमेगा इंटू टू, ठीक है, यानी कि हमारा वी ज़ीरो है हमें टू ओमेगा ज़ीरो आर, ठीक है। यही तो ये लिख सकते हैं, अगर वी ज़ीरो वाला टर्म हम लिखें तो यहाँ पे देखेंगे omega zero R omega, R omega zero क्या है, वी ज़ीरो बटे दो है, जो कि कितना है, छोटा है वी ज़ीरो से, जो हमें बाद में दिया है कि वी ज़ीरो हमारा घुमाया जाता है तथा वी ज़ीरो क्षैतिज वेग से चल रहा है, ठीक है। तो आर ओमेगा क्या हुआ यहाँ से वी ज़ीरो बटा दो है, ठीक है, और जो कि छोटा है इससे। इसका मतलब क्या है कि संपर्क पर जो गोले की सतह है, ठीक है, जहाँ पे ए वाला पॉइंट जो आपको दिखाया गया है, यहाँ पर जो है जो है ये गोला जो है आगे की तरफ फिसलेगा, ठीक है, क्योंकि हमारा वेग अभी ये ज़्यादा है और इस जिससे घूम रहा है उससे हमारा जो रेखीय वेग आ रहा है वो कम आ रहा है, उसका आधा आ रहा है, ठीक है। और इस इससे क्या होगा, हमारा गोले पर एक घर्षण की बल, घर्षण बल लगेगा यहाँ पे, अगर ये फिसलेगा तो यहाँ पे एक पीछे की तरफ घर्षण बल लगेगा। तो एफ मान लेते हैं अगर घर्षण बल है तो क्या होगा, वो घर्षण बल, ठीक है, घर्षण बल एफ बराबर क्या होता है हम जानते हैं म्यू इंटू एन, एन अभिलंब होता है हमारा, तो एन बराबर हो जाता है, एन ऊपर की तरफ लगता है हम जानते हैं और नीचे की तरफ एम जी लगता है, ठीक है। तो एम एन बराबर हो जाएगा आपका एम जी, तो एन एम बराबर म्यू एन एम जी हो जाएगा, ठीक है। इसलिए गोले के केंद्र पर त्वरण क्या होगा, इसलिए गोले के केंद्र पर के केंद्र का त्वरण, ठीक है, केंद्र का त्वरण, ठीक है, मतलब ए सेंटर ऑफ मास, ये क्या होगा, एफ बाई कैपिटल एम, ठीक है, यानी कि एफ आपका है म्यू कैपिटल एम जी बटे कैपिटल एम, यानी कि म्यू जी हो जाएगा, ठीक है। अब टी समय पर हम क्या करेंगे, समय टी पर गोले का वेग क्या होगा, केंद्र का वेग क्या होगा, ठीक है, इसलिए गोले के केंद्र का वेग भी निकाल लेते हैं, गोले के केंद्र का वेग, ठीक है, का वेग अगर हम इसे वी सी एम लिखें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा V zero minus mu G T, ठीक है, जो कि आपका v बराबर u plus A T से आया है, ठीक है। आप चाहे ले सकते हैं, चूंकि हम जानते हैं v बराबर u plus A T होता है, ठीक है। तो हमारा शुरुआत में v zero वेग है, यहाँ पे दिखाया गया है, और आपका a जो है ये आ गया है, तो यहाँ पे आ जाएगा वी सी एम इतना आ जाएगा, ठीक है। समीकरण इसे आप एक लिख लीजिए, ठीक। अब इस घर्षण बल के कारण यहाँ पे हमारा क्या लगेगा, बलाघूर्ण लगेगा, ठीक है। वो क्या होगा हमारा, यहाँ से यहाँ तक दूरी, इसके केंद्र पर बलाघूर्ण क्या होगा, तो आप लिखेंगे केंद्र पर बल आघूर्ण, ठीक है। अगर केंद्र पर हम लोग बल आघूर्ण निकालें यानी कि टाउ उसे लिखें, तो टाउ बराबर क्या आ जाएगा आपका, टाउ बराबर हम जानते हैं एफ एस गुणे आर, ठीक है। एफ एस क्या है हमारा, म्यू एम जी है, इंटू आर हो जाएगा, तो हो जाएगा mu capital M G into R, ठीक है। और इस पे गोले का जड़त्व आघूर्ण क्या होगा हमारा, अगर गोले का जड़त्व आघूर्ण निकालें तो आई सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो होता है, हम लोग जानते हैं क्या होता है, दो बटा पाँच, ठोस गोले के लिए दो बटा पाँच एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहाँ से इसलिए हम लिख लिखेंगे कोणीय त्वरण क्या होगा यहाँ से, इसलिए कोणीय त्वरण, गोले का कोणीय त्वरण, ठीक है, ये होगा हमारा, निकालें अल्फा, अल्फा बराबर क्या होता है, क्योंकि हम जानते हैं टी बराबर टाउ बराबर आई अल्फा होता है, ठीक है। तो टाउ बराबर आई अल्फा, तो अल्फा बराबर टाउ बटा आई, हमें टाउ और आई दोनों पता है, तो यहाँ से हो जाएगा हमारा mu capital M G R बटे आई है दो बटा पाँच एम आर स्क्वायर, दो बटा पाँच कैपिटल एम आर स्क्वायर, एक एम से एक एम कट जाएगा और एक आर से आपका एक आर कटेगा, क्या बचेगा ऊपर, ऊपर आ जाएगा पाँच म्यू जी बचे टू आर, ठीक है। ये आपको मिल गया अल्फा, ठीक है। तो यहाँ से आप इसलिए हमारा जो कोणीय त्वरण गोले का क्या होगा, ये कोणीय त्वरण जो होगा गोले के वेग को बढ़ाएगा लोटनी गति में, ठीक है। तो टी समय में गोले का कोणीय वेग क्या होगा, टी समय में, टी समय में गोले का गोले का कोणीय वेग कोणीय वेग, क्योंकि कोणीय त्वरण आ गया है तो ओमेगा हम निकाल लेते हैं, ठीक है? वो कितना हो जाएगा हमारा? ओमेगा अगर टी समय में निकाल रहे हैं तो हम जानते हैं omega zero plus alpha T, जैसे वी बराबर you plus alpha A T होता है उसी तरह omega zero plus alpha T ये वाला समीकरण से। तो ओमेगा ज़ीरो कितना है? हमने शुरुआत में ही निकाला था, कितना था? वी ज़ीरो बटे टू आर था, ठीक है? प्लस अब अल्फ़ा कितना हमारा? फाइव म्यू जी बटे टू आर इंटू टी, ठीक है? तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा? इसको अगर आर को कॉमन ले हम लोग और इधर ले जाएँ तो क्या लिख सकते हैं आप इसको? आर ओमेगा, ठीक है? ये टी का फ़ंक्शन है। ये बराबर आ जाएगा वी ज़ीरो बटे दो प्लस हो जाएगा फाइव म्यू जी टी बटे दो, ठीक है? इसको अभी लिख लेता हूँ समीकरण दो, ठीक है? ये आ गया, ठीक है? अब गोले को अगर का फिसलना तब बंद होगा हमारा, कब? जब हमारा जो है क्या होगा, जो वेलोसिटी है, ठीक है, वो बराबर हो जाएगी, यानी कि समीकरण एक को समीकरण दो से बराबर कर दें, ठीक है? हम लिखेंगे यहाँ पे गोले का फिसलना, ठीक है, फिसलना फिसलना तब बंद होगा, ठीक है? कब बंद होगा? जब हमारा जो है वी टी जो हमने निकाला था, वी टी समीकरण एक बराबर होगा आर ओमेगा टी से, ठीक है? यानी समीकरण एक को समीकरण दो से बराबर कर देते हैं, ठीक है? तो यानी कि समीकरण एक बराबर होगा समीकरण दो के। समीकरण एक में क्या हमने निकाला था? V बराबर वी टी क्या था? यू आपका था V zero minus mu G T, यही आया था ना? और ये बराबर हो जाए आपका वी ज़ीरो बटे दो प्लस समीकरण दो फाइव म्यू जी टी बटे दो, ठीक है? इसको इक्वेट कर दीजिए तो आपका आ जाएगा, क्या आएगा यहाँ से, यहाँ से करेंगे तो आपको टी, हमें समय निकालना है, क्या आ जाएगा आपका, यहाँ से देखते हैं, यहाँ से इसको म्यू जीरो बाई टू को इधर लाइए, म्यू जी टी को उधर ले जाइए, तो क्या जाएगा आपका, ये इधर आएगा, हो जाएगा म्यू जीरो बाई टू, वो उधर जाएगा तो आपका हो जाएगा पाँच बटा दो प्लस वन, ठीक है, यानी कि वन प्लस पाँच बटा दो ब्रैकेट में म्यू जी टी, पाँच दूनी सात बटा दो हो जाएगा, सात बटा दो म्यू जी टी, दो से दो कट जाएगा, ये आपका यानी कि म्यू जी टी का मान आ जाएगा आपको कितना में आ जाएगा, वी ज़ीरो बटा सात, ठीक है। तो समीकरण एक से क्या लिखेंगे, आ जाएगा समीकरण एक से म्यू जीरो का मान आ जाएगा, समीकरण एक से ऑफ वी ज़ीरो बराबर क्या आपका, वी ज़ीरो है आपका वी ज़ीरो minus mu G T, mu G T का मान म्यू ज़ीरो बाई सात है, तो V zero minus V zero बटा सात क्या आ जाएगा, सात में से एक गया छः बटा सात, यानी कि वी ज़ीरो का मान आ जाएगा आपका छः बटा सात। वी ज़ीरो टी लिख लीजिए शायद, सॉरी वी ज़ीरो नहीं है वी टी है, ठीक है, ये वी टी था समीकरण एक से, ठीक है, तो आ जाएगा वी टी और ये भी वी टी है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको लिख दीजिए, ये आपका वेग है ना, हमें रेखीय वेग निकालना वी टी, ये आ जाएगा इतना, ठीक है, छः बटा सात वी ज़ीरो, वी ज़ीरो का छः बटा सात गुना, ठीक है। ये हमसे पूछा था कि आपको ये पूछा था आपसे, ठीक है, ऊपर देखिए हमसे ये पूछा था कि सतहों के मतलब इसके गोले का रेखीय वेग निकालनी इस अवस्था में, तो रेखीय वेग कितना आ गया आपका छः बटा सात वी ज़ीरो, पहले वी ज़ीरो से आ रहा था उसका छः बटा सात हो जाएगा, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा, ओके।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।